Hello friends, welcome to Krishna Creation. आज मैं आपको एक जो प्लेटेड कुर्ती होती है वो बनाना बताऊंगी और इससे पहले वाले वीडियो में मैंने इसके साथ का मैचिंग शरारा बनाना बताया था आपको फर्मे की हेल्प से। तो आज हम इसकी कुर्ती बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर जो कपड़ा लिया है अस्तर का, वो सिर्फ साठ सेंटीमीटर है। तो देखिए ये जो प्लेटेड कुर्ती होती है ना, ये दो हिस्सों में बनती है। तो मैं यहाँ पर पहले आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। देखिए लेंथ हम इसकी रखेंगे थर्टी इंच, ये थोड़ी शॉर्ट ही होती है जिससे शरारा का जो शेप है वो भी दिखाई देता है कुर्ती में से। और ये थर्टी सिक्स चेस्ट के लिए मैं बना रही हूँ। कमर यानी वेस्ट राउंड है इसका थर्टी टू इंच, शोल्डर इसमें फिफ्टीन इंच मैंने लिए हैं क्योंकि मैं इसे बनाऊंगी बोट नेक में। आर्म होल यहाँ पर है सेवनटीन इंच। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस कुर्ती को हम दो हिस्सों में बनाते हैं, तो जो बॉडी का अपर पार्ट है ना उसे हम बनाएंगे सेवनटीन इंच लंबाई का और उसके बाद नीचे जो उसमें गैदर डालेंगे वो डालेंगे थर्टीन इंच के। तो इसी हिसाब से पहले हम अपर बॉडी की कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये डबल फोल्ड कपड़ा है और ये चालीस अर्ज का कपड़ा है। जैसा कि मैंने आपको बताया ये सिक्सटी सेंटीमीटर कपड़ा है। तो यहाँ से मैंने इसे किया फोर फोल्ड। अब यहाँ से हम निशान लगाएंगे। सबसे पहले मेरे को निशान लगाना है लेंथ का, तो सेवनटीन इंच मैं रेडी बनाऊंगी अपर पार्ट। तो यहाँ से मैं ले लेती हूँ एटीन इंच पर। अब आपको लेना है शोल्डर। तो चूँकि मैं बोट नेक बना रही हूँ ना, इसलिए फुल शोल्डर हम लेंगे। तो शोल्डर फिफ्टीन है, तो यहाँ से मैंने निशान लगाया साढ़े सात और इसके साथ ही मैं यहाँ आर्म होल के लिए भी निशान लगाऊंगी साढ़े सात, यानी कि सेवन पॉइंट फाइव पर। अब यहाँ से चेस्ट के लिए निशान लगा रही हूँ मैं, तो ये है थर्टी सिक्स चेस्ट के लिए, तो यहाँ पर आया नाइन इंच। और चूंकि मैंने ये बॉडी मेज़रमेंट लिया है तो यहाँ पर सिर्फ हाफ इंच मैं और लूजिंग के लिए ले लूँगी, क्योंकि हम एकदम एक्यूरेट नाप लेते हैं ना बॉडी का, तो उसमें हमको थोड़ी सी लूजिंग रखनी रहती है, इसलिए यहाँ हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। और इसके बाद डेढ़ इंच का मैंने इस यहाँ मार्जिन ले लिया है। तो ये जो हमने हाफ इंच लिया है ये है लूजिंग और ये है मार्जिन। अब इसके साथ ही यहाँ पर हम कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर यहाँ पर है थर्टी टू इंच, उसका फोर्थ पार्ट मैंने लिया एट इंच, वन इंच की हम यहाँ पर डार्ट लगा लेंगे क्योंकि थर्टी सिक्स चेस्ट है ना, तो यहाँ पर थोड़ी सी हमको लूजिंग चाहिए रहती है, तो वन इंच की हम डार्ट लगा लेंगे यहाँ पर और उसके बाद वन पॉइंट फाइव इंच मार्जिन का ले लेंगे। इसके बाद हम ये साइड के दोनों निशानों को मिला लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर जो अपर पार्ट है उसे प्रिंसेस कट में भी बना सकती हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने आर्म होल के लिए थ्री इंच पर निशान लगाया और इसे इस तरह से मिला दिया। अब आपको लेना है नेक। तो देखिए यहाँ पर फुल शोल्डर है सेवन पॉइंट फाइव और मैं यहाँ पर थ्री इंच शोल्डर के लिए ले रही हूँ और यहाँ से फोर पॉइंट फाइव इंच का मैं नेक बनाऊंगी। और इसकी आप गहराई अपने हिसाब से ले सकते हैं, ज़्यादातर हम इसे लेते हैं थ्री इंच पर।
तो यहाँ पर मैंने three by four point five का एक बॉक्स बना लिया है और यहाँ से आप इस तरह से बोट नेक ड्रॉ कर दें। और अगर आपको यहाँ से बोट नेक और आर्म होल ड्रॉ करने में प्रॉब्लम आती है तो आप इस तरह से फ्रेंच कर्व का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए, आप फ्रेंच कर्व से ये बोट नेक को बहुत ही अच्छे से शेप दे सकती हैं और साथ ही आप आर्म होल पर भी शेप लगा सकती हैं, तो आप इसका यूज़ भी कर सकती हैं। अब इसके साथ ही हम यहाँ पर हाफ इंच शोल्डर डाउन कर देंगे। यहाँ मैं फ्रंट और बैक के लिए एक ही नेक बनाऊंगी, बोट नेक। अब देखिए यहाँ पर हमें फ्रंट की शेप लगानी है, तो यहाँ हाफ इंच आगे से लेते हुए इसको इस तरह से आप फ्रंट की शेप लगा दीजिए। तो देखिए यहाँ पर अब हम डार्ट का निशान लगाएंगे। तो जैसे कि ब्लाउज़ होता है ना, उसमें एकदम से बस्ट पॉइंट का निशान लिया जाता है, लेकिन फ्रॉक में हम जो ये ड्रेस है, सूट है, उसमें हम यहाँ से फोर इंच ले लेते हैं। तो यहाँ से मैंने ले लिया है फोर इंच और यहाँ से मैं सिक्स इंच की डार्ट लगा देती हूँ, क्योंकि ये थोड़ी सी चोली मैंने लंबी बनाई है ना, इसलिए। अब इसके साथ ही आपको यहाँ पर हल्का सा कर्व देना है, जिससे कि जब हम यहाँ पर घेरा अटैच करेंगे ना इसमें, तो ये थोड़ा नीचे की साइड इसका झुकाव नहीं आएगा, तो इससे इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। अब मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। तो देखिए इसे मैंने कट कर लिया है, यहाँ डार्ट पर भी छोटा सा कुटका लगा लिया है। अब आपको इसमें से एक पीस निकाल देना है और दूसरे पीस पर हमको आर्म होल की शेप लेनी है। इस तरह से मैंने ये फ्रंट और बैक के पीस कट कर लिए हैं। अब इसे रखकर ही हम अपने मेन फैब्रिक पर फ्रंट और बैक के पीस कट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर इस कपड़े का जो अर्ज है ना, वो पूरा है 46 इंच का, काफ़ी बड़े अर्ज का कपड़ा है। तो एक साइड से मैं इस कपड़े को लूँगी और इसे यहाँ से अर्ज की साइड से ही फोर फोल्ड कर लूँगी। यहाँ से हम देख लें कि ये दोनों बिल्कुल बराबर से हों, वरना हमारा एक पीस छोटा एक पीस बड़ा हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं बैक का पीस रखकर कट करूँगी, क्योंकि हमने फ्रंट में आर्म होल कट कर लिए हैं ना। तो देखिए इसे मैं बिल्कुल बराबर से रखूँगी, क्योंकि कपड़े की बिल्कुल विड्थ बिल्कुल बराबर ही आई है। और इसमें अभी मैं नेक कट नहीं करूँगी। हम पहले जब काटते हैं ना मेन फैब्रिक को, तो थोड़ा सा मार्जिन लेके काट लेते हैं, जिससे कि जब हम इन दोनों को अटैच करेंगे तो आपको फिर बारीकी से इसे शेप देनी रहेगी। तो इस तरह से ये फ्रंट और बैक के पीस भी कट हो गए हैं। तो देखिए अपर पार्ट को काटने के बाद यहाँ से मैंने इसे अर्ज से इस तरह से डबल फोल्ड किया और हम इसका बॉटम पार्ट कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मुझे इसका फ्रिल वाला पार्ट लेना था थर्टीन इंच लंबाई का, तो मैं यहाँ से फोर्टीन इंच लंबाई का निशान लगा लूँगी।
तो एक इसमें ये 45 इंच का अर्ज़ है तो 45 इंच का हमारा एक टुकड़ा आ जाएगा। तो 45 45 के हम दो टुकड़े ले लेंगे तो हमारा आराम से फ्रिल इसमें बहुत अच्छे से लग जाएगी। तो यहाँ से मैंने ये 14 14 इंच के दो टुकड़े में ले लूँगी और यहाँ से मैं इस कपड़े को कट कर लेती हूँ। तो मेरी जो फ्रिल की टुकड़े की जो लंबाई आएगी वो पूरी 90 इंच आएगी 90 इंच। तो देखिए, ये 14 14 इंच की लंबाई के दो टुकड़े हो गए हैं। अब यहाँ एक टुकड़ा तो हमारी फ्रंट में गैदर आ जाएगी और एक टुकड़े की हमारी बैक में गैदर आ जाएगी। तो इस तरह से हमारी फ्रिल का कपड़ा भी कट हो गया। ये जो टुकड़ा बचा है, अब इसमें से हमें निकालनी है स्लीव्स। तो यहाँ पर मैं इसे फोर फोल्ड कर लेती हूँ और चूँकि यहाँ पर मैं स्लीव्स में थोड़ा सा पफ लूँगी, इसलिए इसकी जितनी चौड़ाई है मैं ये पूरी ले लेती हूँ। यहाँ पर इसकी चौड़ाई है साढ़े ग्यारह इंच। हम यहाँ पर नाइन इंच की स्लीव्स ले लेते हैं। अब यहाँ पर हम बनाएंगे पफ स्लीव्स। जो हमारी स्लीव्स होती है उसके लिए आपको कितना कपड़ा चाहिए रहता है, चेस्ट का फोर्थ पार्ट है ना। तो यहाँ से नाइन इंच पर हम लगा लेंगे निशान एक, क्योंकि ये थर्टी सिक्स चेस्ट के लिए है। अब देखिए, अब आपको यहाँ पर पफ डालना है तो सबसे पहले यहाँ पर मैं एक इंच छोड़ देती हूँ। तो एक इंच मैंने यहाँ से छोड़ दिया है और दो इंच मैंने यहाँ से छोड़ दिया है। इस तरह आप देख सकते हैं। अब यहाँ से ये समझ लीजिए कि इतनी हमारी स्लीव्स है, ये है सिक्स इंच की। तो यहाँ से मैं निशान लगाऊंगी थ्री इंच पर और वन पॉइंट फाइव इंच मैंने स्ट्रेट लिया है। अब इस निशान को हमें मिलाना है इस निशान से। देखिए, ये दो इंच हमने यहाँ एक्स्ट्रा छोड़ा है ना, तो इसका जो पफ बनेगा वो बहुत अच्छा बनेगा, क्योंकि ऊपर की साइड भी एक्स्ट्रा है और पीछे की साइड भी एक्स्ट्रा है। तो यहाँ पर पफ अच्छे से बन जाएगा और ये हो गया मेरा। अब यहाँ से हम लेंगे स्लीव्स की बॉटम। तो यहाँ मेरा सिक्स इंच स्लीव्स बॉटम में ले लेती हूँ और एक इंच इसमें यहाँ से मैंने मार्जिन ले लिया है, तो ये स्लीव्स बॉटम हो गया। अब यहाँ जो ये एक्स्ट्रा है ना, आपको इसे इस लाइन से मिलाना है इस तरह से। तो यहाँ से भी ये पफ बनेगा, यहाँ से भी पफ बनेगा। आप इसका शेप देख रहे हैं, ये इस तरह से आया है, इसलिए हमने यहाँ पर एक इंच की ये एक्स्ट्रा लाइन ले ली थी। यहाँ पर जो एक इंच एक्स्ट्रा है ना, तो यहाँ पर भी अच्छे से बैलून बनेगा। अब देखिए, मैं इसकी कटिंग करके आपको बताती हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो शेप है वो इस तरह का आया है।
ये फ्रंट है और ये बैक है। तो यहाँ पर अब इस तरह से हमारी स्लीव्स भी कट हो गई है। तो इस तरह से इस कुर्ती की कटिंग हो चुकी है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम अपर पार्ट तैयार करेंगे। तो जैसा कि इसमें फ्रंट और बैक के दो पीस हैं, इसमें हमने मेन कपड़े में नेक की कटिंग नहीं की थी, हमने सिर्फ अस्तर में कटिंग की थी। तो आपको इन दोनों को एक दूसरे के अपोजिट रखना है और गले पर सिलाई लगानी है। इसी तरह से हम बैक के कपड़े में भी इसे एक दूसरे के अपोजिट रखेंगे और गले पर सिलाई लगाएंगे। तो मैं इन दोनों की सिलाई कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने फ्रंट और बैक के पर्दे एक दूसरे के अपोजिट जॉइंट किए, फिर नेक हमने पलट दिया यहाँ से और चारों तरफ से अटैच कर लिए हैं। जो डार्ट का निशान लगाया था वो डार्ट भी मैंने यहाँ पर लगा ली है। अब हम इन दोनों को शोल्डर से जॉइंट कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें स्लीव्स अटैच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अब हमें इसमें स्लीव्स लगानी है, तो हम स्लीव्स रेडी कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमने जो स्लीव्स कट करके रखी थी, तो ये तो ये जितना हिस्सा मैंने यहाँ से एक्स्ट्रा लिया था ना, यहाँ पर मैं हल्के हल्के नॉचेज लगा लेती हूँ, जिससे मुझे कितनी प्लेट्स लगानी है इसका आइडिया रहे। अब देखिए यहाँ पर हमको लगानी है प्लेट्स, तो ये सेंटर प्लेट्स है, यहाँ एक बिल्कुल बराबर से लेनी है हमको। ये मैंने एक प्लेट्स लगा दी। अब यहाँ इसके ऊपर मैं ये दूसरी प्लेट्स लगा देती हूँ। यहाँ पीछे से एक बॉक्स प्लेट बनेगी और आगे की साइड से ये इस तरह से दो प्लेट्स मैंने यहाँ लगा दी। अब यहाँ पर आप चाहें तो हमने जो इतना हिस्सा एक्स्ट्रा लिया है, आप चाहें तो यहाँ पर बारीक बारीक चुनट ले लें या आप यहाँ पर भी इसी तरह से प्लेट्स लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं धागे से सिलाई करके बारीक सल वाली प्लेट्स लूँगी। तो इसी तरह से मैं यहाँ पर प्लेट्स कर देती हूँ। तो ये देखिए दोनों साइड ये हमारी प्लेट्स लग चुकी हैं। अब यहाँ पर आप एक सिलाई कर लें और यहाँ पर भी आप यहाँ से यहाँ तक एक सिलाई मार लें, जिससे हम उसकी बारीक प्लेट्स कर पाएँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो मैंने पिन लगाई थी ना, उस पर मैंने एक सिलाई चला ली है। ये अगर आपका कुछ कपड़ा एक्स्ट्रा बाहर आ रहा हो तो आप उसे कट कर लें। यहाँ पर मैंने बड़े टाँके से सिलाई कर ली है। तो हम इसको इस तरह से खींचेंगे और यहाँ जितनी हमें गैदर लेनी होगी ना, उतनी गैदर ले लेंगे, सिर्फ ऊपर टॉप टॉप की साइड। तो हम दोनों साइड से खींचेंगे तो ये गैदर हमारे बीच में आ जाएगी इस तरह से, और आसपास का ये हिस्सा प्लेन हो जाएगा। अब आपको इसमें एक यहाँ पर पट्टी लगानी है। तो मैंने यहाँ पर एक ढाई इंच चौड़ाई की पट्टी ले ली है। आप देख रहे हैं ना, ये स्लीव्स का बॉटम है, ये ढाई इंच चौड़ी पट्टी है, इसे इसके ऊपर आपको रखकर सिलाई करनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली। अब आपको क्या करना है, इस पट्टी को आगे लाना है और ये पट्टी को इस तरह से हाफ इंच फोल्ड करना है और ये जो सिलाई का मार्जिन है ना, इसे छुपाते हुए कवर करते हुए सिलाई करनी है। तो इस तरह से मैं यहाँ पूरी पट्टी पर सिलाई कर लेती हूँ।
तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर दोनों स्लीव्स तैयार कर ली हैं। अब हम इसके ऊपर यहाँ से इस लेस को अटैच कर देंगे, सेम इसे यहाँ और दूसरी वाली को यहाँ। तो अब हमने जो फ्रंट और बैक के पीस जॉइन करके रखे थे, इसमें हमें इस स्लीव्स को अटैच करना है। तो देखिए इसमें हमने फ्रंट की कोई शेप नहीं लगाई है, तो आप कोई सी भी स्लीव्स कहीं भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से ये दोनों स्लीव्स यहाँ पर मैं अटैच कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर दोनों स्लीव्स अटैच कर ली हैं इस तरह से। अब आपको इसमें फिटिंग की सिलाई देनी है। अब देखिए यहाँ पर हम इसके नीचे फ्रिल अटैच करेंगे, उससे पहले आपको यहाँ पर फिटिंग की सिलाई देनी है। तो जितना आपका यहाँ पर वेस्ट राउंड हो उस हिसाब से आप यहाँ सिलाई दे लें। उसके बाद हम इसमें फ्रिल अटैच करेंगे। तो इसके बाद हमने जो फ्रिल के लिए कपड़े कट किए थे उनमें उनको मैं एक साथ जोड़ लेती हूँ और उसके फ्रिल बना लेती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर फ्रिल बना ली है और साथ ही इसका बॉटम भी मैंने फोल्ड कर लिया है। अब आपको इसके बॉटम पर लेस लगानी है। तो जो लेस हमने प्लाजो में लगाई थी ना, उसी में से बची हुई लेस मैं यहाँ पर इस तरह से लगाऊंगी। तो इसके जो कंगूरे हैं ना वो नीचे की साइड लटकेंगे। तो इस तरह से हम इस पूरी फ्रिल में लेस लगा लेंगे और उसके बाद आपको इसे जो फ्रिल मैंने बनाई है इसे आप यहाँ से भी अटैच कर लें। तो देखिए एक तो ये तरीका है कि आप इस फ्रिल को यहाँ पर अटैच कर लें और इसका जो ये वेस्ट राउंड है ये हमारा जो टॉप है उसके वेस्ट राउंड के बिल्कुल बराबर आना चाहिए। तो देखिए ये बिल्कुल इसके बराबर है, यहाँ से सिलाई हो जाएगा। अब एक तो ये तरीका है कि आप इस तरह से इसमें जॉइंट करें और दूसरा तरीका ये है कि आप अपर पार्ट में अगर आपको कभी फ्यूचर में टॉप को लूज़ या टाइट करना हो तो उसका दूसरा तरीका ये है कि आप अपर पार्ट के फ्रंट पार्ट में एक फ्रिल बनाकर जॉइंट करें और बैक पार्ट में एक फ्रिल बनाकर अलग से जॉइंट करें। अलग से जॉइंट करने के बाद आप यहाँ से उसकी इस तरह से फिटिंग दें तो सिलाई दोनों साइड आएगी। उस कंडीशन में आप इसे लूज टाइट भी कर सकते हैं। यहाँ पर हम जो बिल्कुल राउंड बना के राउंड के साथ जो राउंड अटैच करते हैं ना, उसमें आपको वापस से खोलने में प्रॉब्लम आएगी। तो जैसा भी आपको पसंद हो उस हिसाब से आप इसे अटैच कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इस घेरे को यहाँ से कंप्लीट करूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ से इसे जॉइंट कर लिया है और अब हम इसे इसके साथ जॉइंट करेंगे। तो इसे आपको इसके ऊपर इस तरह ओवरलैप करना है। आप चाहें तो पिनअप कर लें। इसका जो जोड़ है और हमारी जो फ्रिल का जोड़ है, इन दोनों जोड़ को बिल्कुल आपको सेंटर से मिलाना है। और यहाँ इसका जो मार्जिन है ना, इसे हम इस तरह से फोल्ड कर देते हैं। सेम इसी तरह आपको यहाँ पर बिल्कुल सेंटर से इसे नाप कर रखना है और यहाँ पर पिनअप कर देना है।
अब हम इस पूरे सर्कल में डबल सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और इस तरह से ये टॉप मेरा तैयार हो गया है। अब हमको सिर्फ इसके बॉटम में लेस अटैच करनी है। तो देखिए इस तरह से हमने इसमें ये जॉइंट कर लिया है। यहाँ मैंने लेस भी लगा ली है और मेरा जो पूरा टॉप है वो इस तरह तैयार हुआ है। ये इसका लुक आया है। देखिए यहाँ पर हमने जो ये प्लेट्स लगाई थी, ये पौने दो मीटर कपड़े में तैयार हुआ है, क्योंकि ये बड़े अर्ज का कपड़ा था। वैसे आपका ये टॉप जो प्लीटेड आप टॉप बनाएंगे वो दो मीटर कपड़े में तैयार होगा। और तो इस तरह से अब मैं दिखाती हूँ आपको इसे डमी पर लगाकर।
तो देखिए इस तरह से इसका लुक आया है। अगर आप भी इस वीडियो को देखकर अपनी कुर्ती बनाएं तो उसका पिक मुझे Instagram पर ज़रूर शेयर करें। इसी के साथ इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।